Hinkhoj Dictionary के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और आप हैं मेरे साथ यानी Taruna के साथ। आज के वीडियो में हम 25 कॉमन हिंदी Word सीख रहे हैं English में। हिंदी में तो हम उन वर्ड्स को काफ़ी यूज़ करते हैं, पर जब बात हो उनको English में बोलने के लिए कि या फिर बात हो कि उनके लिए कौन सा English Word यूज़ किया जाता है, तो थोड़ी सी हमारी कमज़ोरी पता चलने लगती है। तो वो वीकनेस आज ना रहे, इसके लिए हम ऐसे 25 कॉमन हिंदी वर्ड्स को English में जानेंगे। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला पहला Word है आंखों का तारा। आंखों का तारा मतलब बहुत प्यारा। कोई भी ऐसा इंसान जो बहुत प्यारा हो उसके लिए हम यूज़ करते हैं आंखों का तारा हिंदी में। और English में उसके लिए जो फ्रेज यूज़ करेंगे वो है an apple of eye. For example, my brother is the apple of my mom's eye. मेरा भाई मेरी मम्मी की आंखों का तारा है, मतलब उन्हें बहुत प्यारा है। नेक्स्ट Word है मुंह लटकाना। जब हम बहुत उदास होते हैं तो मुंह लटका कर बैठे रहते हैं। हमसे कोई पूछता भी है कि मुंह लटका कर क्यों बैठे हो, तो मुंह लटकाना, इसके लिए जो English फ्रेज है वो है pull a long face. Why are you pulling your long face? आप इस तरह से मुंह लटका के क्यों बैठे हो, क्यों मुंह लटका हुआ है आपका? मूव करते हैं नेक्स्ट हिंदी Word की तरफ जो है साहूकार या महाजन। पहले के समय में ये काफ़ी हुआ करते थे, अभी के समय में भी है। जब आपको पैसे की ज़रूरत पड़ती है या किसी को पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो बैंक में जाते हैं। उसके अलावा कुछ लोग गाँवों में स्पेशली अभी भी लोग अपने घरों को गिरवी रख के या अपनी ज्वेलरी गिरवी रख कर साहूकार से या महाजन से कुछ पैसे उधार ले लेते हैं कुछ समय के लिए, और जब उनके पास होते हैं तो वापस दे देते हैं और अपनी चीज़ें वापस ले लेते हैं। तो साहूकार या महाजन को English में कहा जाता है पॉन ब्रोकर। आपने पॉन शॉप भी नाम सुना होगा, तो वहाँ पर जो गिरवी रखी हुई वस्तुएं जो होती हैं वो ही बेची जाती हैं जिनको छुड़ाने के लिए कोई नहीं आता है। तो साहूकार या महाजन, इसे English में बोला जाता है pawn broker. He finally redeemed his house papers from the pawn broker. उसने फाइनली आखिरकार साहूकार से अपने घर के पेपर छुड़वा लिए, कागजात छुड़वा लिए। नेक्स्ट है दादागिरी। तुम्हारी दादागिरी यहाँ पर नहीं चलेगी। हम अक्सर बोलते हैं अरे वो क्या दादागिरी कर रहा है यहाँ पर। सो, दादागिरी Word तो हम काफ़ी यूज़ करते हैं। English में उसे कहेंगे bossing around. Your bossing around won't do here. आपकी दादागिरी यहाँ नहीं चलेगी, राइट? सो दादागिरी को English में कहेंगे बॉसिंग अराउंड। नेक्स्ट Word है गुंडागर्दी। गुंडागर्दी के लिए जो English Word हम यूज़ करेंगे वो है हॉलीगैनिज्म। हॉलीगैनिज्म, the boys were accused of hooliganism. लड़कों पर गुंडागर्दी का आरोप लगाया गया था। सो रिमेंबर, हॉलीगनिज्म, हॉलीगैनिज्म का मतलब हिंदी में होता है गुंडागर्दी और वाइस वर्सा आप इसका यूज कर सकते हैं।
अरे वो लड़की तो बहुत पतली दुबली है, तो नॉर्मली हम पतली दुबली के लिए कौन सा Word यूज करते हैं? थिन। पर आज एक नया Word सीखिए, वो है petite. P E T I T E, petite. She was dark and petite. वो उसका रंग सांवला है और दुबली पतली है। ये नॉर्मली लेडीज के लिए, वुमेन के लिए, गर्ल्स के लिए यूज किया जाता है, पतली दुबली है। मूव करते हैं नेक्स्ट Word की तरफ, जो चीज़ों में खामियाँ निकालना, कमियाँ निकालना, जहाँ ज़रूरत ना हो वहाँ पर भी। आप अपने घर में किसी को बोलते होंगे ना कि अरे क्यों हमेशा खामियाँ निकालती रहती हो, तो खामियाँ निकालना निटपिक वर्ब है, क्रिया की तरह यूज किया जाता है। एग्जाम्पल देखिए, she is always nitpicking, it's so annoying. वो हमेशा चीज़ों में खामियाँ निकालती रहती है, जो बहुत बुरा लगता है, it's very annoying. Next Hindi word है सबक सिखाना, टीच अ लेसन। इसे English में कहेंगे teach a lesson. Wait, I will teach him a lesson. रुको मैं उसे सबक सिखाता हूँ। तो सबक सिखाना टीच अ लेसन। बुराई करना, अच्छी आदत नहीं है किसी की बुराई करना, पर English में इसे क्या कहेंगे? बुराई करने को English में कहेंगे स्पीक इल ऑफ। जो फ्रेज इसके लिए आप यूज कर सकते हैं वो है speak ill of. You should not speak ill of anyone. आपको किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए। सही बात है। मूव करते हैं नेक्स्ट Word की तरफ, जो है नेक्स्ट Word की तरफ जो है खतरे से बाहर, आउट ऑफ वुड्स। किसी भी खतरे से अगर कोई बाहर है तो उसे आउट ऑफ वुड्स कहेंगे। जैसे the patient is now out of woods. रोगी, मरीज, पेशेंट मरीज अब खतरे से बाहर है। डॉक्टर आके बोलता है ना उनके रिलेटिव से, मरीज के, कि अरे चिंता मत करो, पेशेंट अब खतरे से बाहर है, यानी आउट ऑफ वुड्स है। उतार चढ़ाव, मेरी जिंदगी तो उतार चढ़ावों से भरी पड़ी है। सो उतार चढ़ाव, ups and downs. My life is full of ups and downs. मुंह बनाना, आपने कभी किसी को देखकर मुंह बनाया है? मुंह बनाना जरूरी नहीं है किसी को देखकर ही बनाए, फन वे में भी मुंह बनाया जा सकता है, तो उसे कहेंगे make a face. English word जो है, फ्रेज है, वो है make a face. Don't make faces, मुंह मत बनाओ। कुछ लोग होते हैं ना तरह तरह के मुंह बनाते हैं जिससे आपको हंसी आ जाए, सो मेक अ फेस। मुसीबत मोल लेना, ask for trouble. Why are you asking for trouble? आप मुसीबत क्यों मोल ले रहे हो? होता है ना कभी कभी हम जानबूझकर मुसीबत मोल ले लेते हैं, तो बोलते हैं मैंने तो मुसीबत मोल ले ली फालतू में। I have, I have my, I myself have asked for the trouble. मैंने जानबूझकर मुसीबत मोल ले ली। नेक्स्ट हिंदी Word है शुरुआत से। वो बिजनेस में मेरे बहुत लॉस हो गया है, मुझे शुरुआत से शुरू करना पड़ेगा। शुरुआत से from scratch. I have to start my life again from scratch. मुझे अपनी ज़िंदगी शुरुआत से शुरू करनी पड़ेगी, मतलब बिगनिंग से। बिगनिंग का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, बचपन से नहीं, मतलब कि आपको एक ऐसी जगह से जहाँ पर से आप अपना काम, अपनी ज़िंदगी को दोबारा उठाएं, वापस उठाएं। नेक्स्ट नेक्स्ट Word है दुखी होना। हिंदी में दुखी होना और English में जो फ्रेज यूज कर सकते हैं, इडियम है, वो है feel blue. Why is he feeling blue? वो दुखी क्यों है? सो, हम नॉर्मली पूछते हैं ना क्यों, why why is he sad? So sad को छोड़िए, अब एडवांस English यूज कीजिए, फील ब्लू। ताक झाँक करना या जासूसी करना। आपने की है क्या कभी जासूसी अपने कोलीग की, कि वो क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, किसके साथ घूम रहा है? सो ताक झाँक करना, जासूसी करना, उसे English में कहा जाएगा स्नूप। वर्ब है। Neha's husband is snooping on her because he thinks she is seeing another man. Neha के हस्बैंड उसकी जासूसी कर रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वो किसी अन्य आदमी को देख रही है, मतलब उसका रिश्ता किसी अन्य आदमी के साथ भी है। सो ताक झाँक करना क्या, अपनी लाइफ को छोड़ के किसी दूसरे की लाइफ में ताक झाँक करना, उनके बारे में ज़्यादा ध्यान देना कि क्या हो रहा है। नॉर्मली नेबर्स भी करते हैं कभी कभी ऐसा, तो उसके लिए भी आप स्नूप English Word का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है समझौता करना। ये तो हम सभी Word यूज़ काफ़ी करते हैं और English भी इसकी काफ़ी ईजी है, वो है compromise. He refused to compromise his principles. उसने अपने आदर्शों से समझौता करने से इनकार किया। आपने कब कॉम्प्रोमाइज़ किया था किसी चीज़ के लिए? कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट हिंदी Word है कभी कभार। जो चीज़ कभी कभार होती है, बहुत लंबे समय के बाद होती है, तो उसके लिए आप once in a blue moon idiom का यूज़ कर सकते हैं। She comes here once in a blue moon. वो यहाँ पर कभी कभार ही आती है। तो कभी कभार वेरी रेयरली हम नॉर्मली बोलते हैं she rarely comes here. So rarely भी पुराना हो गया या बहुत कॉमन ही English Word है। Once in a blue moon इसे यूज़ कीजिए। नेक्स्ट हिंदी Word है अच्छी हालत में या अवस्था में। बीमार होने के बाद जब ऑफिस से या फ्रेंड्स का फ़ोन आता है तो बोलते हैं ना कि मैं अब अच्छी अवस्था में हूँ, अच्छी हालत में हूँ। I am feeling good. Again feeling good, say I am in the pink या he is in the pink now. मैं अच्छी अवस्था में हूँ, इन द पिंक। बहुत खर्चीला, बहुत खर्चीला।
वाइट एलिफेंट कोई भी ऐसी चीज़ जो बहुत खर्चीली हो, आपने ले तो ली है पर वो बहुत खर्चीली हो, आपको उसमें बहुत पैसा लगाना पड़ रहा हो, तो उसके लिए आप जो ईडियम यूज़ कर सकते हैं वो है white elephant. For example, this mobile is white elephant for me. ये मोबाइल मेरे लिए बहुत खर्चीला है। नेक्स्ट नेक्स्ट हिंदी Word है नौसिखिया। जो नए नए लोग आते हैं ना ऑफिस में कुली, जिनको कुछ नहीं आता है, तो उनके लिए हम बोलते हैं अरे ये तो नौसिखिया है, इसे तो कुछ नहीं आता। तो नौसिखिया बोलना छोड़िए और ईडियम यूज कीजिए green horn. He is a green horn, वो नौसिखिया है, है। नेक्स्ट, महत्वपूर्ण दिन और रेड लेटर डे। आपके जीवन में भी बहुत से महत्वपूर्ण दिन होंगे। आप बोलते होंगे ओह that was my important day, I will never forget that day. So important day नहीं और रेड लेटर डे, महत्वपूर्ण दिन और red letter day. 26 January is a red letter day for us. 26 जनवरी हमारे लिए महत्वपूर्ण दिन है। क्यों है? क्योंकि रिपब्लिक डे है, हमारे देश का गणतंत्र दिवस है। फुर्तीला, निम्बल। आप हैं फुर्तीले? फुर्तीले हर तरह से किए हो सकते हैं। आपका दिमाग फुर्तीला हो, बहुत जल्दी कैलकुलेशन कर सकते हो, बहुत जल्दी कोई भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हो, या छोटे बच्चे बहुत फुर्तीले होते हैं, इधर उधर भागते हैं, उनको पकड़ना बहुत मुश्किल होता है। तो फुर्तीला, nimble, N I M B L E, nimble. I tried to catch her but she was too nimble. मैंने उसे पकड़ने की कोशिश की पर वो बहुत फुर्तीली है। नेक्स्ट हिंदी Word है मौका परस्त, opportunist. The burglary was probably carried out by an opportunist thief who noticed the door was open. जो चोरी हुई वो पक्का किसी मौका परस्त चोर ने की होगी, जिसे ये जिसने देख लिया होगा कि दरवाजा ओपन है, खुला है। सो मौका परस्त, अपॉर्चुनिस्ट। आपके ऑफिस में भी बहुत से लोग होंगे जो मौका परस्त होंगे, जो देखते ही अपना काम निकलवाने में लगे रहते होंगे। आप हैं क्या मौका परस्त, अपॉर्चुनिस्ट? कमेंट सेक्शन में मुझे ये भी बताइएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट Word की तरफ, हिंदी Word की तरफ, जो है की तरफ जो है एक तरफा, वन साइडेड। ये तो बहुत ईजी है, बोलते हैं ना वन साइडेड लव है, एक तरफा प्यार। It was a one sided victory, we won 15-0। ये एक तरफा जीत थी, हमने 15-0 से जीत लिया। तो तो ये थे 25 ऐसे वर्ड्स जिनका हिंदी में हम अक्सर यूज करते हैं, रोजाना बोलते हैं, मौका परस्त बोलते हैं या अच्छी हालत में हूँ बोलते हैं, आंखों का तारा बोलते हैं। ये सब वर्ड्स हम बहुत कॉमनली यूज करते हैं, पर English में कैसे बोलेंगे, कौन सा Word यूज करेंगे, हमको नहीं पता होता। और जो पता भी होता है ना, वो बहुत बेसिक English होती है।
जैसे मैंने बोला ना कि मैं अच्छी अवस्था में हूँ, आई एम फीलिंग गुड, तो फील गुड की जगह पे इन द पिंक ये फ्रेज आपको यूज़ करना है। कभी कभार once in a blue moon, तो एडवांस्ड English यूज़ कीजिए अब। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि तभी आपको हमारे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिलेंगे। बेल आइकन को अगर आपने अभी तक प्रेस नहीं किया तो अभी कीजिए, ताकि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको इमीडिएटली मिले। मैं नेक्स्ट वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वर्ड्स के साथ आऊँगी, हिंदी वर्ड्स को लेकर आऊँगी और उनके English आपको बताऊँगी। टिल देन इन वर्ड्स की प्रैक्टिस कीजिए, डे टू डे लाइफ में यूज़ कीजिए और हाँ, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना ना भूलें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a nice day, bye bye.